पुलिस परीक्षा रद्द होना तय। जांच में जुटी टीम को मिला सबूत। अब डाटा रिकवरी कर होगा बड़ा एक्शन। एक फोन ने खोला सबसे बड़ा राज। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने रिकॉर्ड स्तर पर पुलिस भर्तियां करवाने के लिए साठ हजार से ज्यादा वैकेंसी निकाली थी, लेकिन आरोप है कि वैकेंसी पेपर लीक की भेंट चढ़ गई है। अब इस मामले को लेकर उत्तर प्रदेश की पुलिस जांच करने में जुट चुकी है। आंतरिक कमेटी तक का बोर्ड की तरफ से गठन किया गया है। यह कमेटी इस बात पर जोर दे रही है कि पेपर वायरल हुए हैं या फिर वास्तव में पेपर होने से पहले ही मिल गए थे, या किसी एआई टूल्स का इस्तेमाल करके इसे जानबूझकर कैंसिल करवाने की चाल है। मैनपुरी में पुलिस भर्ती परीक्षा के दूसरी पाली में रविवार को सॉल्व कॉपी के साथ सॉल्वर पकड़ा गया था। इसी बीच एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई और इससे फायदा यह हुआ कि परीक्षा पेपर लीक में भंडाफोड़ हो जाएगा। पकड़े गए बिहार के अभ्यर्थी ने शातिर बुद्धि से मोबाइल का सारा डेटा अपना डिलीट कर दिया है। अब पुलिस डेटा की रिकवरी करने में जुट चुकी है। यही एक तरीका है जिससे ये राज खुल सकता है। एक्सपर्ट जल्द ही परीक्षा केंद्र के बारे में सक्रिय मोबाइल के बारे में जानकारी जुटा रही है। बता दें कि अभ्यर्थी के पास से दो कागज मिले थे। इनमें पुलिस भर्ती परीक्षा में आए डेढ़ सौ सवालों में से एक सौ चौदह सवालों के सही जवाब लिखे थे। इसको लेकर उससे पूछताछ भी की गई है, जिसमें पता चला था कि सॉल्वर पेपर उसे परीक्षा केंद्र के बाहर फोन पर मिला था। पुलिस रवि को मुकदमा दर्ज करने के बाद जेल भेज चुकी है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सॉल्व कॉपी का राज खोलने के लिए अब अभ्यर्थी के मोबाइल से डिलीट किए गए डेटा की रिकवरी कर रही है। पुलिस को उम्मीद है कि जल्द ही सारा डेटा रिकवर कर लिया जाएगा। इस बीच तेजी से मांग चल रही है कि पुलिस पेपर दोबारा कराई जाए। बता दें कि cm Yogi adityanath ने पहले ही यह कह दिया है कि अगर पेपर लीक हुआ तो बुलडोजर एक्शन के साथ ही एक महीने के अंदर दोबारा पेपर करवाना होगा और अभ्यर्थियों के आने जाने की व्यवस्था फ्री में करनी होगी। ये बयान भी अब उनका खूब वायरल हो रहा है। ऐसे में अभ्यर्थियों को पता है कि सूबे के मुख्यमंत्री yogi adityanath अभ्यर्थियों के साथ ऐसा कदापि नहीं होने देंगे और ये जल्द मामला खुलकर सामने आ जाएगा। लेकिन इतनी बड़ी परीक्षा होने के कारण ही थोड़ा समय लग सकता है। बता दें कि पुलिस दोनों एंगल से जांच कर रही है, क्योंकि एआई टूल्स का प्रचलन आजकल तेजी से बढ़ चुका है। पुलिस को यह भी आशंका है कि किसी की भी साजिश इसे जानबूझकर कैंसिल करवाने की तो नहीं है। इस बीच जगह जगह अभ्यर्थियों का विरोध प्रदर्शन भी जारी है। हालांकि आशंका जताई जा रही है कि सप्ताह के आखिरी समय तक कुछ न कुछ रिजल्ट जरूर इस पर आ जाएगा। वास्तव में पेपर लीक हुआ या फिर नहीं, इसका भी खुलासा पुलिस जल्द ही कर देगी। लेकिन अभ्यर्थियों के जिंदगी का सवाल अपने आप में बहुत ज्यादा पेचीदा हो चुका है। अभ्यर्थी इसको लेकर।